आज दोस्तों आपको दिखाया जाएगा मुनगे की सब्जी कैसे बनती है और मुनगे की सब्जी बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है, पौष्टिक होती है, आयनों से एकदम भरपूर युक्त होती है और मुनगे खाने से इंसान जो है वो घोड़ा बन जाता है, घोड़े वाली पावर इसमें आ जाती है। तो आज मुनगे की सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले तो मुनगों को काटना होगा। मुनगों को काटने के लिए आपको एक बड़े मुनगे के चार से पांच छोटे पीसेस कर लेने होंगे। इस तरीके के पीसेस आप कर लें ताकि आपको खाने में कोई परेशानी ना हो और आप आसानी से ये छोटे पीस चूस सकें और इनका गूदा आप अपने दांतों से निकाल सकें। आपको एक कढ़ाई ले लेनी है, कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालना है। तेल आप कोई भी डाल सकते हैं जो आप आपके घर में यूज़ करते हैं और उसे थोड़ा सा गर्म होने दें और उसके बाद कटे हुए आलू उसमें डाल लें। जी हाँ, कटे हुए आलू इस तरीके से आलू काट लें। हमने थोड़े लंबे आलू काटे हैं, आपको छोटे काटने हो तो आप इन्हीं लंबे आलू के दो भाग भी कर सकते हैं, लेकिन लंबे आलू जो है वो लंबे मुनगे के साथ बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखते हैं, औसम दिखते हैं, इसीलिए ऐसे आलू काटे गए हैं। इन्हीं के ऊपर आपको कटे हुए मुनगे भी डाल देना है और इसे चमचे से चला के थोड़ा सा फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा नहीं, हमें इसे थोड़ा सा फ्राई करना है। उसका एक कारण है, ऐसा करने से फ्लेवर बहुत अच्छा आ जाएगा। मुनगे और आलू थोड़े से फ्राई हो जाएंगे तो बाद में पकने में आसानी होगी। उन्हें आप एक बर्तन में निकाल लें, एक थाली में या किसी भी गंजी में उसे निकाल लें और उसके बाद उसी कढ़ाई में आपको थोड़ा सा तेल डाल के कटी हुई प्याज डाल देनी है। प्याज ना ही तो बहुत ज़्यादा होनी चाहिए और ना ही कम होनी चाहिए। जितने मुनगे हम बना रहे हैं उसी के हिसाब से आलू और प्याज यूज़ किए जा रहे हैं। और इसी प्याज के साथ आपको टमाटर भी डाल देना है और टमाटर के साथ साथ आपको थोड़े से लहसुन और थोड़ी सी मिर्च भी डाल देनी है।
दो मिर्ची डाली तो आधा
आपको मिर्च और लहसुन बहुत काटना नहीं, आप सेंगे भी डाल सकते हैं। मिर्च आप बीच से तोड़ के डाल दें, लहसुन आप सेंगे डाल दें, क्योंकि हमें इसे मिक्सी में पीसना है, इसीलिए इसे थोड़ा सा तला जा रहा है। आप देख सकते हैं इसे थोड़ा सा तलने के बाद हमें इसे मिक्सी में डाल देना है और मिक्सी में डाल के हमें इसे पीस लेना है और पीस के इसका जो पिसा हुआ करी है वो हमें एक बर्तन में निकाल लेना है। हालांकि आप मिक्सी में ही पड़े रहने दे सकते हैं, कोई बात नहीं, बाद में उसे ऐसे ही डाल लिया जाएगा। अब आपको फिर से उसी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालना है। तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए उसके बाद आपको उसमें डालना है थोड़ी सी सौंफ, थोड़ा सा जीरा। जी हाँ, जीरा आपको इसमें डाल लेना है, राई भी डाल लेनी है। तो राई जीरा आपने इसमें डाल लिया है। अब इसे थोड़ा सा गर्म होने दें।
चम्मच
बाकी आप एक कटोरी में अपना मसाले का घोल तैयार कर लें।
चम्मच
इसमें आपको थोड़ा सा धनिया पाउडर लेना है, थोड़ी सी हल्दी लेनी है और थोड़ी सी मिर्च भी ले लेनी है, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और हल्दी।
घी बड़ा आधा चम्मच
इसमें आपको थोड़ा सा पानी डाल के इसे चम्मच से मिक्सअप कर लेना है और आपको मसाले का ये घोल बना लेना है।
पानी
जब तक कि आपकी कढ़ाई गर्म हो रही है तब तक कि ये मसाले का घोल अच्छे से जो है रम जाएगा। इसे आप ऐसे ही छोड़ दें मसाले का घोल चम्मच से। उसके बाद फिर जब आपकी कढ़ाई में तेल गर्म हो जाएगा तब आपने जो मिर्च और टमाटर का मिक्सी में पीस के जो घोल बनाया था उसे इसमें डाल देना है और सीधे इस कढ़ाई में डालने के बाद आपको कुछ देर इसे चलाना है। आप देख सकते हैं जैसे इसे चम्मच से चलाया जा रहा है वैसे ही इसे चम्मच से चलाते रहें जब तक कि ये गर्म ना हो जाए। अब हमें इसमें डाल देना है अपने मसाले का घोल। मसाले का जो हमने घोल बनाया है वही इसमें डाल देना है, अलग से अब मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है। आपके मसाले की भरापूर्ति हो गई है और अब इसे थोड़ा सा पकाना है, चम्मच से चलाते रहें। ध्यान दें कढ़ाई में आपका ये घोल और मसाले चिपके नहीं, इसे अच्छे से चलाते रहें बीच-बीच में। अगर आप बीच-बीच में चलाते रहेंगे तो ये चिपकेगा नहीं। थोड़ा सा इसमें पानी डाल दें ताकि ये चिपकना भी बंद कर दे और आपकी तरी या करी जो है वो अच्छी हो जाए। अब आपको इसमें अपने जो है फ्राइड आलू और मुनगे डाल देने हैं। बस फ्राइड आलू मुनगे डालने के बाद इसे चमचे से वैसे ही चलाना है जैसे आप पहले चला रहे थे। ये बहुत सिंपल है, इसमें कोई साइंस नहीं है, कोई फ्रिक्शन नहीं है। ये एकदम देसी नॉर्मल काम है जो सदियों से भारत के लोग करते आ रहे हैं। नमक हमने कहीं भी नहीं यूज़ किया था अभी तक, इसीलिए स्वाद अनुसार अब इसमें नमक डाल देना है। नमक सेकंड लास्ट चीज़ है, सेकंड लास्ट मसाला है जो इसमें डाला जा रहा है। नमक स्वाद अनुसार डाल लें। आप अगर कम नमक खाने वाले हैं तो आप कम डालें, वरना नॉर्मल ही रहने दें। ज़्यादा नमक कहीं से भी फ़ायदेमंद नहीं है। इस जो है ढक के रखने के बाद उसके बाद फिर आपको इसमें थोड़ी सी कस्तूरी मेथी डाल देनी है और थोड़ा सा गरम मसाला डाल देना है। तो गरम मसाला आपने डालते हुए देख लिया, उसके पहले कस्तूरी मेथी भी डाल दी गई है। बस ये लास्ट मसाला था, इसके अलावा और कोई मसाला यूज़ नहीं होगा। आपको आलू को देख लेना है कि आलू पके या नहीं, क्योंकि मुनगे तो पक ही जाएंगे, मुनगे के अंदर गूदा है, हम पहले फ्राई भी कर चुके हैं और अब वो इस आंच में, इस जो है तरी में, पानी में पक जाएंगे। आलू पे ध्यान दें, अगर आलू पक गए हैं तो आपके मुनगे भी समझ लीजिए पक गए हैं। अब इसमें बस कटी हुई धनिया पत्ती डालने के बाद थोड़ा सा गर्म करके सर्व किया जाएगा। और मुनगे की तरी वाली सब्जी चावल के साथ खाने में बड़ा मज़ा आता है। आप रोटी के साथ भी खा सकते हैं, पराठे के साथ भी, पूड़ी के साथ भी, लेकिन चावल में सान के खाने का मजा ही अलग है। एक बाइट आप तरी के साथ लीजिए और फिर मुनगा चबा जाइए, मुनगे का गूदा, आहा आहा आहा।